एस्ट्रोलॉजर के पास पंचांग कौन सा होना चाहिए? देखिए, आज के समय में सब कुछ इंटरनेट पर है, तो हम कई बार सोचते हैं कि पंचांग की क्या ज़रूरत है, वेबसाइट्स हैं, ऐप हैं, तो वो भी आपकी ट्रस्ट की होनी चाहिए। मेरी नज़र में सबसे सटीक वेबसाइट जिससे आपको सभी तरह के मुहूर्त, फास्ट इनकी इंफॉर्मेशन मिलेगी, north Indian, south Indian, east Indian सभी कल्चर्स के फेस्टिवल्स की इंफॉर्मेशन मिलेगी, सही डेट मिलेगी, वो है दृक पंचांग डॉट कॉम। अब बात करते हैं पंचांग की। तो पंचांग आपके पास एक होना चाहिए अपने शहर का, लोकल। दूसरे पंचांग में आप ये देखेंगे कि विवाह मुहूर्त तो होने ही चाहिए। हालांकि ये चीज़ें आप जो मैं आपको बता रही हूँ, आप पहले पंचांग में भी देखेंगे जो आपके अपने शहर का है। दूसरे पंचांग में भी वो चीज़ें होनी चाहिए, वो क्या हैं? वो होनी चाहिए कि आपके विवाह मुहूर्त हो, साथ में लगन सारणी हो उस शहर की, और साथ ही में विवाह मुहूर्त निकालने के लिए अलग-अलग शहर में जहाँ शादी रचाई जाती है उस हिसाब से वहाँ का शुभ मुहूर्त बताया जाता है, उसके लिए उस शहर की लगन सारणी भी होती है। इसके लिए हम क्या देखते हैं कि हर पंचांग में आखिर में एक टेबल दी हुई होती है जिसके अंदर हर शहर के लगन का टाइम डिफरेंस होता है। तो ये टेबल आपके पंचांग में होनी चाहिए।